Hello parents and welcome back to my channel. क्या आपका बेबी शाम होते ही रोना शुरू कर देते हैं और जैसे जैसे रात बढ़ता है बेबी रोए जाता है? मतलब पूरा दिन तो बेबी बिल्कुल ठीक रहता है, बट जैसे शाम होता है बस बेबी का रोना शुरू हो जाता है। तो आपने बिल्कुल सही जगह पे क्लिक किया है, ये वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए है, क्योंकि आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि क्यों बच्चे शाम के टाइम से और उसके बाद रात को रोते रहते हैं। ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो पूरे दिन तो बिल्कुल ठीक ठाक रहते हैं, पर जैसे ही शाम के टाइम आ जाता है उसी टाइम पे बच्चे बिल्कुल फंसी हो जाते हैं और रोते रहते हैं और इस वजह से बहुत सारे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान भी रहते हैं। मेरी मम्मा भी बिल्कुल ऐसी थी, वो पूरा दिन तो बिल्कुल सोए रहती थी, कोई प्रॉब्लम नहीं था, फीड भी करती थी अच्छे से, बट जैसे ही शाम होना शुरू हो गया वैसे ही उसका रोना शुरू हो जाता था। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर डिटेल में बात करेंगे कि ऐसा क्यों होता है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, बच्चे को शांत करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत खास है, बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक देखिएगा। पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जनरली शाम के टाइम पे Newborn Babies रोते हैं कॉलिक की वजह से। जब बेबी बिना कोई ऑब्वियस रीज़न के बहुत देर तक बहुत ज़्यादा रोते रहते हैं तो उसे कॉलिक बोलते हैं। आफ्टर बर्थ दो या तीन वीक तक ऐसा हो सकता है। Actually over feeding, under feeding, food allergy, ये सब कुछ रीज़न हो सकता है कॉलिक का, और ये प्रॉब्लम धीरे-धीरे अपने आप ठीक होने जा-, हो जाता है। जैसे जैसे बच्चा धीरे-धीरे बड़ा होता है ये जो कॉलिक का प्रॉब्लम है वो अपने आप सॉल्व हो जाता है। और ये जो शाम के टाइम से बच्चा अगर आपका कॉलिक की वजह से रोता है तो ये प्रॉब्लम भी ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाता है। ओवर स्टिमुलेशन भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है शाम के टाइम पे आपके बच्चे की रोने का। एक्चुअली, अ, ये जो नॉइज़ है या लाइट है ये सब कुछ बच्चे के लिए बिल्कुल नया है। नॉइज़,
हर्स, लाइट, ये सब कुछ Newborn baby को एडॉप्ट करने में थोड़ा सा
टाइम लगता है। तो जब बच्चा ओवर स्टिमुलेट हो जाता है तब बच्चे रोते रहते हैं। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि शाम के टाइम पे अगर आपका बच्चा रोता है तो शाम के टाइम से अननेसेसरी कोई आवाज़ बच्चे तक ना पहुँचे, ज़-, ज़ोर से कोई आवाज़ बच्चे तक ना पहुँचे, इस बात का आपको कोशिश करनी चाहिए। रूम का जो लाइट है वो आपको बिल्कुल डिम कर देना चाहिए। तेज़ रोशनी रूम के अगर अंदर होगा तो बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसलिए लाइट अगर आप डिम कर देंगे तो बच्चे अपने आप शांत रहेंगे, तो आप बच्चे को ईजिली शांत कर पाएंगे। और बच्चे अगर ओवर टायर्ड हो जाते हैं तब भी बच्चे शाम के टाइम पे या रात को बहुत ज़्यादा रोते हैं। मतलब
बच्चा शायद बहुत देर से सोया नहीं है और उसे नींद आ रही
है और, अ, वो सो नहीं पा रहा है, या तो फिर बच्चे ने बहुत ज़्यादा एक्टिविटी कर लिया है जिस वजह से बच्चा बहुत ज़्यादा टायर्ड हो चुका है और उसको नींद आ रही है, तब भी बच्चे बहुत ज़्यादा रोते हैं। तो आपको, अ, कोशिश करनी चाहिए कि आपका ब-, बच्चे को आप सुला सको शाम के टाइम पे या रात को। अगर आपका बच्चा बहुत रो रहा है तो आपको बहुत कोशिश करनी चाहिए कि आप उसको सुला सको।
और इस सब के अलावा शाम को या रात को बच्चे की रोने की एक और वजह हो सकता है गैस। गैस होने की बहुत सारा कारण हो सकता है, बट पहले आपको ये समझना होगा कि आपका बच्चा गैस की वजह से रो रहा है या कॉलिक की वजह से रो रहा है, क्योंकि ज़्यादातर पेरेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं गैस और कॉलिक को लेके। बट ये बात आपको समझना होगा कि गैस और कॉलिक एक चीज़ नहीं है। आपको ये समझना होगा कि आपके बच्चे को गैस हुआ है इस वजह से बच्चा रो रहा है या कॉलिक की वजह से आपका बच्चा रो रहा है। या तो फिर ऐसा होता है ना कि मदर पूरा दिन बिजी रहते हैं और शाम होते होते या रात को मदर बहुत ज़्यादा थक जाते हैं और मदर का थका हुआ बॉडी अच्छे से ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई नहीं कर पाता है, ना तो ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई अच्छे से होता है और ना ही फ्लो सही होता है, जिस वजह से बच्चे का पेट नहीं भरता है। और अगर बच्चा भूखा होगा तो ऑब्वियसली वो शाम के टाइम से ही या रात को बहुत ज़्यादा रोएगा भी, फंसी हो जाएगा, क्रैंकी हो जाएगा। तो इसलिए एक मदर को रेस्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर आप थक जाएंगे तो आप अच्छे से ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई नहीं कर पाएंगे और आपके बच्चे का पेट नहीं भरेगा, जिस वजह से आपका बच्चा बिल्कुल रोए जाएगा रोए जाएगा। तो इसलिए आपको थोड़ा सा रेस्ट लेना है ताकि आप अपने बच्चे को अच्छे से खाना खिला सको, क्योंकि अगर आप थक जाएंगे तो आपका बच्चा भूखा रह जाएगा, इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो ये सारे वजह हो सकता है आपके बेबी का शाम के टाइम पे फंसी हो जाने का। So how can you help your fussy baby? आप अपने फसी बेबी को सूद करने के लिए क्या कर सकते हैं? स्किन टू स्किन कांटेक्ट बहुत हेल्प करता है आपके फसी बेबी को शांत करने में। इसे कैंगारू केयर भी बोलते हैं और ये बहुत हेल्पफुल होता है आपके फसी बेबी को शांत करने के लिए। और इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे कि बच्चे की मेंटल डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है, बच्चे की स्ट्रेस कम बिल्कुल बिल्कुल कम हो जाता है, बच्चे को बहुत अच्छा नींद आता है और ब्रेस्ट फीडिंग भी ईजियर हो जाता है आपके लिए भी और आपके बच्चे के लिए भी। बस आपको आपके बच्चे को अपने चेस्ट में लेना है और उसे कडल करना है। देखना अगर आप अपने फसी बेबी को चेस्ट में लेंगे तो वो जल्द ही शांत हो जाते हैं। ये बहुत ही आसान और बढ़िया तरीका होता है एक फसी बेबी को शांत करने का। बस उसे आपको अपने चेस्ट में लेना है, चेस्ट के ऊपर बिल्कुल सुला देना है। देखना आपका बच्चा धीरे धीरे बिल्कुल शांत हो जाएगा। फिर आप उसे गोदी में लेके कडल कर सकते हैं, आपका बच्चा बिल्कुल शांत हो जाएगा और वो सो भी जाएगा। आप बच्चे को स्वाडल करके वॉक करके धीरे धीरे अगर आप कोई म्यूज़िक गुनगुनाएंगे तो भी आपका बच्चा बिल्कुल शांत हो जाता है। बट हाँ, उसके लिए आपको एक एटमॉस्फेयर ज़रूर क्रिएट करना होगा। मतलब अगर बाहर बहुत ज़्यादा नॉइज़ है, आपने बहुत तेज़ रोशनी रखा है रूम में और आप बच्चे को स्वाडल करके वॉक कर रहे हो और म्यूज़िक कर रहे हो तो बिल्कुल भी बच्चा शांत नहीं होगा। आपको लाइट बिल्कुल डिम कर देना है, बाहर से आवाज़ ना आए ऐसा आपको कोशिश करनी है और बच्चे को अच्छे से स्वाडल कर लेना है और अपने लैप में लेके आप हल्का म्यूज़िक गुनगुना सकते हैं और वॉक कर सकते हैं। इससे आपका बच्चा बिल्कुल शांत हो जाएगा। या तो फिर आप अपने बच्चे को स्वाडल करके अपने लैप में लेके बैठ के भी हल्के से म्यूज़िक गुनगुना सकते हैं, इससे भी बच्चे कभी-कभी शांत हो जाते हैं।
बट हाँ, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँ कि एक फसी बेबी को शांत करना आ, मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्विकली नहीं होगा, आपको टाइम लेना पड़ेगा, आपका बच्चा और ज़्यादा रो सकता है स्वाडल करने की वजह से। बट दो तीन मिनट के बाद बच्चा अपने आप शांत हो जाता है, क्योंकि बच्चे को अगर स्वाडल करेंगे ना तो बच्चा बिल्कुल सिक्योर फील करता है, तो बच्चा धीरे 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 बिल्कुल चुप हो जाता है। थोड़ा सा समय लगता है एक फंसी बेबी को शांत करने के लिए, तो उतना समय और पेशेंस आपको रखना होगा, तो आप अपने बच्चे को ईजिली शांत कर सकेंगे। तो अगर आपका बच्चा शाम के टाइम पे या रात को बहुत ज़्यादा फंसी हो जाता है, क्रैंकी हो जाता है, रोने लग जाता है, तो आप ये सारे आइडियाज़ अपना सकते हैं अपने बच्चे को शांत करने के लिए। I am sure कि ये आइडिया आपके बहुत काम आएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। I am sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक ज़रूर पहुंचाइएगा, खास करके न्यू पेरेंट्स तक तो बिल्कुल पहुंचाइए ये video. Thank you for watching.
Rain, rain, go away. Come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away.